हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे PicoWorker online course part 6 के बारे में, जिसके अंदर मैं आपको बताऊंगा telegram Join a boat वाली जो जॉब है PicoWorker के ऊपर जो आती है उसको आप किस तरह complete कर सकते हैं। अगर आपने PicoWorker online course की पार्ट 1, पार्ट 2, 3, 4, 5 नहीं देखा तो उस playlist का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाकर आप पिछली वीडियोस भी देख सकते हैं। और उसके साथ साथ अगर आप चाहते हैं कि telegram Join a boat से रिलेटेड आपको और भी वीडियोस चाहिए तो मैंने इससे रिलेटेड एक playlist क्रिएट कर दी है पहले ही telegram Join a boat से रिलेटेड। उस playlist में आपको इसी जॉब से रिलेटेड वीडियोस मिलेंगी। अगर आपको कोई कंफ्यूजन है या और वीडियोस आप देखना चाहते हैं, क्योंकि डिफरेंट तरह के task आते हैं एक ही वीडियो में, वो मैं सारी चीज़ें नहीं बता सकता। डिफरेंट वीडियोस अपलोड करूंगा telegram Join a boat के हवाले से, ताकि जो जो डिफरेंट चीज़ें आएंगी वो आने वाली नेक्स्ट वीडियो में अपलोड करूंगा, लेकिन उसी playlist के अंदर अपलोड करूंगा और उस playlist का लिंक आपको इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ताकि आपको ज़्यादा जो ढूंढने की ज़रूरत ना पड़े। सीधा आप उसी playlist में जाएं और डिफरेंट जो जॉब्स हैं वो आप देख सकें किस तरह से आती हैं और आपका जो कन्फ्यूज़न है वो क्लियर हो सके। बाकी अब हम बात कर लेते हैं कि इस जॉब को आपने किस तरह करना है। तो यहाँ पर नंबर 1 पर आपने इंस्ट्रक्शन सारी पढ़नी है, फिर आपने प्रूफ देखने हैं कि प्रूफ किस तरह इन्होंने मांगे हैं, ताकि जैसे जैसे हम जो task जो यानी कि इन्होंने चीज़ें दी हैं complete करते जाएं और साथ साथ में जो स्क्रीनशॉट इन्होंने मांगे हैं वो साथ साथ में लेते रहें। सिंपल यही कि आपने जॉब स्टार्ट करने से पहले आपने जो है अपने जो प्रूफ देखने के प्रूफ में क्या चीज़ें मांगी हैं और इंस्ट्रक्शन में क्या क्या चीज़ें दी हुई हैं। और उसके बाद जॉब स्टार्ट करने से पहले आपने जो एड्रेस इन्होंने दिया होगा वो आपने कॉपी करना है। चाहे तो इन्होंने जो telegram ग्रुप का इन्होंने लिंक दिया होगा वहाँ से जो ग्रुप है ज्वाइन कर लें, वहाँ से आपने जो BSc या BEP जो वैलिड एड्रेस होते हैं वहाँ से कॉपी करना है, फिर आपने जो जॉब है वो स्टार्ट करनी है। पहले आपने BEP जो इन्होंने एड्रेस दिए होते हैं वो कॉपी करने हैं, या तो telegram ग्रुप के अंदर जाकर दिए होते हैं या सिंपल ही इन्होंने खुद अपनी इंस्ट्रक्शन के अंदर दिए होते हैं। तो फिर आपने जॉब स्टार्ट करनी है। तो यहाँ पर हम सबसे पहले इंस्ट्रक्शन पढ़ लेते हैं कि इंस्ट्रक्शन में इन्होंने क्या कहा है। Read carefully all steps, I note there is another campaign like like this. तो इन्होंने कहा कि इस तरह की एक और कंपेन चल रही है, तो इंस्ट्रक्शंस आपने क्लियरली तौर पर पढ़ लेनी है। और उसके बाद इन्होंने कहा so do not submit proof from that campaign if the BEP 20 address you submit is not the same receive from step 3 PicoWorker. तो यहाँ पर इन्होंने कहा कि गलती से आप उस कंपेन के प्रूफ इस जो जॉब के अंदर आप सबमिट ना कर दें, अगर उस जॉब के जो प्रूफ है इसमें सबमिट कर दे तो आपकी जो जॉब है वो करेक्ट नहीं होगी, वो डिससेटिस्फाई कर दूंगा। तो स्टेप नंबर 3 में जो इन्होंने BEP address दिया है उसी ग्रुप से आपने लेना है। Requirements and if I will not find this address in the database I will not pay you.
तो you did not need to do the job if you are not okay with this. तो यहाँ पर इन्होंने सिंपली एहतियातन इन्होंने बातें कही हैं कि जो कंपेन पहले चल रही है आपने उस कंपेन से जाकर आपने बी पी ट्वेंटी एड्रेस नहीं लेना। आपको जो इस इंस्ट्रक्शन में स्टेप नंबर तीन में ग्रुप दिया हुआ है उसी से जाकर आपने जो है बी पी ट्वेंटी एड्रेस लेना है। स्टेप नंबर वन में इन्होंने एहतियात कहने को कहा है, यानी कि एहतियात से ये जॉब करनी है। और अब स्टेप नंबर टू में आप देख लें, go to this Telegram bot, click start, complete all and submit B E P twenty address from step three. तो यहाँ पर इन्होंने लिंक दिया हुआ है जिस ग्रुप के जाकर हमने task सबमिट करने हैं। और स्टेप नंबर तीन में इन्होंने for for B E P twenty address go here, तो यहाँ पर स्टेप नंबर तीन में भी इन्होंने लिंक दिया हुआ है। अगर हमने बी पी ट्वेंटी एड्रेस करना है तो इस लिंक को हम कॉपी करें, ओपन करेंगे और वहाँ से जो B E P twenty address copy करेंगे। वो किस तरह कॉपी करना है पहले भी मैंने आपको कहा है, जॉब स्टार्ट करने से पहले आपने B E P twenty address copy कर लेना है। तो अब हम सिंपली जो है B E P twenty address को कॉपी कर लेंगे, यानी कि जो लिंक दिया हुआ उसको ऊपर हम क्लिक करेंगे और telegram के ज़रिए इस ग्रुप को ओपन करेंगे। तो यहाँ पर हमें एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है नीचे स्टार्ट, स्टार्ट के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे तो हमारे पास जो है B E P twenty address आ जाएगा। तो अब हमने स्टेप नंबर टू के अंदर जो हमें ग्रुप दिया हुआ है जिसके अंदर हमने task complete करने हैं उसको कर लेते हैं ओपन, उस ग्रुप को कर लेते हैं ओपन। तो यहाँ पर सेलेक्ट करना है और आपने जस्ट वंस के ऊपर क्लिक करना है telegram के ऊपर। यहाँ पर आपने स्टार्ट के ऑप्शन के ऊपर आपने क्लिक कर देना है। स्टार्ट के ऊपर क्लिक करने के बाद आपके पास कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर हमें तीन स्टेप दिए गए हैं। स्टेप नंबर वन के ऊपर इन्होंने कहा कि first click the join airdrop and registered button to perform the airdrop task and submit your information from the registered button. तो यहाँ पर नीचे हमें एक ऑप्शन मिल रहा है ज्वाइन एयर ड्रॉप का, उसके ऊपर हम क्लिक करेंगे तो उसके बाद हमें हमारे पास task आ जाएंगे, उस task को हमने complete करना है। स्टेप नंबर टू में इन्होंने कहा कि माई बैलेंस में जाकर आप अपना रेफरल लिंक आपने लेना है। स्टेप नंबर तीन में जाकर इन्होंने कहा है कि आपने अपने अकाउंट्स कंफर्मेशन देनी है, अकाउंट्स की इंफॉर्मेशन देनी है, जो अकाउंट आपने यूज़ किए हैं लॉगिन करने के लिए, फॉलो करने के लिए या ज्वाइन करने के लिए। तो यहाँ पर हमने ज्वाइन एयर ड्रॉप के ऊपर क्लिक किया है तो यहाँ पर हमें नंबर वन पर इन्होंने कहा है एक एयर ड्रॉप का लिंक दिया हुआ है। एयर ड्रॉप के ऊपर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ ज्वाइन का ऑप्शन मिलेगा। ज्वाइन करने के बाद हम अब हम दूसरे ग्रुप के ऊपर जाएंगे, वहाँ पर हमें telegram ग्रुप लिखा नज़र आ रहा है। telegram ग्रुप के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये हमें एक न्यू ग्रुप के अंदर ले जाएगा। वहाँ से इस ग्रुप को ज्वाइन करना है, वापस जाना है। वापस जाने के बाद telegram चैनल का नाम हमें देखने को मिल रहा है, उसके ऊपर हम क्लिक करेंगे, इस ग्रुप को हम ज्वाइन करेंगे। सिंपली यहाँ पर ज्वाइन करना है, ज्वाइन का ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है नीचे। ज्वाइन करने के बाद अब हम वापस जाएंगे और अब हमें ट्विटर फॉलो करने के लिए कह रहा है follow the solar king on Twitter and retweet the pin post. यहाँ पर हमने ट्विटर को ऊपर क्लिक करना है और हमें ट्विटर के ऊपर ले जाएगा और वहाँ पर हमने जो है ट्विटर को फॉलो भी करना है और साथ साथ हमने जो पिन पोस्ट है उसको रीट्वीट भी करना है। तो यहाँ पर सिंपली हम इनको फॉलो कर लेते हैं। फॉलो करने के बाद नीचे आपको जो पिन ट्वीट है उसको आपने रीट्वीट कर देना है। तो यहाँ पर आप यहाँ से रीट्वीट कर सकते हैं। रीट्वीट करने के बाद अब हम वापस जाएंगे। उसके बाद अब हम देखते हैं कि हमें नेक्स्ट स्टेप के अंदर हमें क्या कहा गया है। उसके अंदर इन्होंने कहा कि ज्वाइन प्रोमोटर चैनल, तो यहाँ पर हमने प्रोमोटर चैनल भी ज्वाइन कर लेना है। ये पहले से ही हमने ज्वाइन कर लिया है। ये ऑप्शनल है, अगर करने हैं करो, अगर नहीं करने हैं तो रहने दो। उसके बाद इन्होंने कहा कि ऑप्शनली प्रोमोटर ट्विटर अकाउंट भी आपने फॉलो करना है। तो यहाँ पर हम प्रोमोटर ट्विटर अकाउंट के ऊपर क्लिक करेंगे और हमें एक न्यू ट्विटर अकाउंट के ऊपर ले जाएंगे। वहाँ से हमने इसको फॉलो करना है और रीट्वीट कर देना है जो पिन पोस्ट है। तो यहाँ पर सिंपली जैसे हमने पहले फॉलो किया है फॉलो करें और रीट्वीट कर दें। यहाँ रीट्वीट करने के बाद हम वापस जाएंगे और उसके बाद हमें रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। रजिस्ट्रेशन के ऑप्शन के ऊपर आपने क्लिक कर देना है। अब हमारा स्टेप नंबर वन complete हो गया। स्टेप नंबर टू करेंगे। यहाँ पर इन्होंने इमेज दी है, इस इमेज को आपने ओपन करना है। जैसे ही आप ओपन करेंगे तो आपके पास जो है कुछ लिखा आ जाएगा, नीचे जो चीज़ें दी हुई हैं उनसे रिलेटेड। जो ऊपर पिक के अंदर चीज़ें आपको देखने को मिलेगी वो आपने नीचे ढूंढनी है और उसको सेलेक्ट करना है। अब ये देख सकते हैं कि मैं पिक को ओपन करूंगा, यहाँ से बॉक्स लिखा आ रहा है, तो यहाँ पर मैं बॉक्स को ढूंढता हूँ। ये सबसे आप देख सकते हैं दरमियान में बॉक्स है, तो मैं बॉक्स के ऊपर क्लिक करूँगा, जो मेरी वेरिफिकेशन है वो complete हो जाएगी। तो यहाँ पर सिंपली मैं जो है बॉक्स के ऊपर क्लिक कर देता हूँ और उसके बाद नीचे आप देख सकते हैं please type your email address. यहाँ पर आपने अपना ईमेल एड्रेस देना है। तो यहाँ पर सिंपली मैं अपना ईमेल एड्रेस टाइप करूँगा और सेंड कर दूँगा। सेंड करने के बाद हमारे पास जो नेक्स्ट ऑप्शन आएगा ये कहेगा कि कंफर्म करें, please type your B E P twenty. यहाँ पर वो कह रहे हैं कि जो पी ई पी ट्वेंटी आपने कॉपी किया है, हमने स्टेप शुरू में जो मैंने आपको कहा था कि B E P twenty address copy कर लेना है, वो हम यहाँ पर पेस्ट करेंगे। और उसके बाद यहाँ पर कह रहा है please enter your Twitter link below. यहाँ पर अब हमने जिस ट्विटर से हमने जो फॉलो किया था इनके ट्विटर अकाउंट, उसका हमने प्रोफाइल लिंक यहाँ पर देना है। तो अब हम सिंपली ट्विटर के अंदर जाते हैं, ट्विटर को ओपन करते हैं। अगर लिंक आपको कॉपी नहीं करना था तो यहाँ पर आपने लोगों के ऊपर जाना है, माई प्रोफाइल का ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है, तीन डॉट्स के ऊपर जाना है, वहाँ पर शेयर लिंक का ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है, शेयर यहाँ से आप कॉपी कर लेना। कॉपी करने के बाद यहाँ पर हम इसको पोस्ट कर देते हैं। पोस्ट करने के बाद हमने जो कर देना है सेंड। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सिंपली मैं यहाँ पर पोस्ट करता हूँ और सेंड कर देता हूँ। अब उसके बाद हमारे पास क्या है ना, please enter your retweet link. अब हमने रीट्वीट लिंक यहाँ पर पेस्ट करना है। जो ऑप्शनल वाले जो हमें task दिए थे ट्विटर के, उसका लिंक रीट्वीट नहीं करना, जो पहले हमने रीट्वीट किया है उसका लिंक यहाँ पर आपने दे देना है। तो यहाँ पर मैं जो दूसरा यानी कि जो मैंने पहला रीट्वीट किया उसको कॉपी कर लेता हूँ, शेयर के ऑप्शन के ऊपर जाना है, शेयर के ऑप्शन के ऊपर जाकर कॉपी करूँगा और यहाँ पर उसको सबमिट कर देता हूँ। तो यहाँ पर सबमिट मैंने कर दिया। अब उसके बाद ये कह रहे हैं if you promoter यानी कि इन्होंने कहा अगर आपने प्रोमोटेड चैनल आपने ज्वाइन किया है तो I have joined लिखते हैं, अदरवाइज़ आप कर दें स्किप द ऑप्शनल task. तो यहाँ आप यहाँ हमने किया है तो I have joined. इसी तरह इन्होंने कहा कि जो ट्विटर वाला ऑप्शनल task था वो आपने किया है तो आई I have join के ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर दें, अगर नहीं किया तो स्किप द ऑप्शनल task के ऊपर क्लिक कर दें। तो हमने ज्वाइन किया, I have joined. तो उसके बाद यहाँ पर ये कह रहा है कि ज्वाइन एयर ड्रॉप लिंक दिया है, इसको आपने क्लिक करना है और इस ग्रुप को भी आपने ज्वाइन कर लेना है और उसके बाद डन का ऑप्शन आपने क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं well done, thanks you for being a part of solar king. तो यहाँ पर हमारा जो जॉब है वो complete हो चुकी है। अब हम देख लेते हैं कि प्रूफ में इन्होंने क्या चीज़ें मांगी हैं। तो स्टेप नंबर वन के अंदर इन्होंने जो प्रूफ मांगा है वो है एक स्क्रीनशॉट का, और वो स्क्रीनशॉट भी इन्होंने उसी के अंदर एक लिंक दिया हुआ है स्क्रीनशॉट का, उसको मैंने कर लिया ओपन। यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो इस स्क्रीनशॉट के अंदर आप देख रहे हैं कि जहाँ पर आपने जीमेल लिखा है वहाँ से ये स्क्रीनशॉट स्टार्ट होना चाहिए। उसके बाद जो आपने बीईपी एड्रेस दिया है वो आपका शो होना चाहिए। बाकी जो आपका लास्ट में जो आपका रेफर लिंक है वो शो होना चाहिए। तो यहाँ पर जो है स्क्रीनशॉट इतना telegram के ऊपर इतना लंबा स्क्रीनशॉट नहीं लिया जाता। स्क्रीनशॉट इन्होंने एक मांगा है, लेकिन स्क्रीनशॉट इन्होंने काफ़ी डिटेल के साथ मांगा हुआ है। अब हम यहाँ पर आप देख सकते हैं फुल स्क्रीनशॉट दिस, तो I need to see B E P twenty address. तो इन, इसने अब यहाँ मेंशन कर दिया कि मैंने आपका जो है B E P twenty address देखना है या कौन सा आपने यूज़ किया है। तो यहाँ पर अब हम ऊपर जाएंगे, जो रेफर लिंक है उसको हम स्किप कर देंगे और जो है B E P twenty address जहाँ से जीमेल हमारा लगता है उसके नीचे हमने B E P twenty address दिया है, इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे। अगर हम रेफर लिंक का लेंगे तो वो गलत हो गए हो जाएगा, क्योंकि उसने मेंशन किया हुआ है कि B E P twenty address मैंने देखना है कौन सा आपने यूज़ किया है। इसका स्क्रीनशॉट लेते हैं और अब हम प्रूफ में जाते हैं और बाकी चीज़ें जो देखते हैं कि क्या चीज़ें मांगी हैं। तो यहाँ पर सिंपली हम जॉब के अंदर जाते हैं, जॉब में जो हमने स्क्रीनशॉट लिया है इसको सबमिट करते हैं और बाकी जो चीज़ें हैं वो बाद में जो डिटेल्स इन्होंने मांगी हैं वो दे देते हैं। यहाँ से वो स्क्रीनशॉट आपने दे देना है, फाइल के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करके एक दफ़ा अगर नहीं सेलेक्ट हुआ तो दूसरी दफ़ा आपने कर देना है। और उसके बाद ये कह रहे हैं कि ईमेल यू यूज्ड, जो हमने ईमेल यूज़ की है वो आपने ईमेल देना है। और उसके बाद यहाँ पर नंबर तीन पर आप देख रहे हैं ट्विटर प्रोफाइल लिंक, जो हमने ट्विटर प्रोफाइल लिंक दिया है जिससे हमने इनके चैनल फॉलो किए हैं, इनको फॉलो किया है, वो वाला देना है। और उसके बाद नंबर फोर पर इन्होंने कहा कि telegram यूज़र नेम, जो telegram यूज़र नेम आप उनका देना जिनसे हमने इनके चैनल ज्वाइन किए हैं। और लास्ट में आपने जॉब को सबमिट कर देना है। तो कैसी लगी आज की जॉब नीचे कमेंट सेक्शन में आपने बताना है, वीडियो को लाइक भी कर देना है और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, साथ जो बेल आइकन है इसे कर दें प्रेस, ताकि हर आने वाली जो भी न्यू वीडियोज़ आए उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो मिलते हैं हम किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।